असलाम अलेकुम, मेरा नाम आमिर अंसारी है, मैं काविश, असादिजा और प्रोफिश्टन्स की जो तन्जीम है, उससे जुड़ा हुआ हूँ वैसे ते टीचर और काउंसलर गुजिश्टा दस सालों से हम मुक्तलिफ स्कूल और कॉलेजिस में तल्बा और तालिबात की रहनमाई का, तालिमी रहनमाई का काम कर रहे हैं शुरुआत पे हमने इंडिविज्वली बहुत सारे प्रोग्राम्स किये, लेकिन जब ये काम हम कर रहे थे, उस वक्त हमने ये महसूस किया, ये तल्बा और तालिबात की एक बहुत बड़ी तादाद है, जो इस काम के लिए उन पर काम करना बहुत जरूरी है लियाज़ हमने असातिजा किया और काउंसलर्स के एक टीम मनाई, हमारे साथ बहुत सारे अफराद जुड़े जो इंजिनियर्स थे, डॉक्र्स थे, और इस तरह तकरिबन एक बड़ा मजमा हमारे साथ हुआ, जो इस काम के लिए तयार हुआ गुदिश्टा आट-दस सालों में हमने असातिजा के लिए, स्टूडिन्स के लिए और वालदें के लिए काफी प्रोग्राम्स किये काविश का एहम मकसद ये है कि हम तल्बा और तालिबात को निचले लेवल से उनके आने वाले मस्तक्बिल की जो जिन्दगी है, उसके लिए उनको तैयार करें उनके अंदर होसला, उनके अंदर खुवत, उनके अंदर कुछ करने का जजबा पैदा करें उनकी लाइफ में उनके तालीमी और जिन्दगी के असल मकसद से उनको वाकिफ करवाएं इसके लिए हमने गाहे बगाहे बहुत सारे प्रोग्राम्स किये हैं सबसे पहला प्रोग्राम हमने 2008 में करियर फेस्ट के नाम से साबो सिद्धिक कॉलेज में किया जिसमें तकरिबन पांच से छे हजार तलवा और तालेबात ने मुंबई शहर के मुक्तलिफ इसकुले से शिरकत की उसमें हमने सबसे पहले एक नया कंसेप्ट हमारे प्रोग्राम्स में करियर गाडेंस की वो शुरू किया के रोल मॉडल्स के साथ में हमने टॉक शो शुरू किया ऐसे वो नौजवान ऐसे वो प्रोफेश्टन्स जो अभी-अभी मुक्तलिफ पेशों से जुड़े हुए हैं उन पेशों से उन पेशों की मालूमात देने के लिए हमने उनको ही बच्चों से रूबरू करवाया जो बहुत पसंद किया गया उसके बाद से हमने लगातार कई प्रोग्राम्स किये पिछले पांच साल से हम एक नया प्रोग्राम कर रहे हैं जिसका नाम हम होंगे कामियाब है जिसमें खास तवर पे SSC के बच्चों को हमने टार्गेट किया है उसमें भी खास तवर पे उर्दो मीडियम के तलबा और BMC के तलबा वो तलबात जो इस साल हर साल दस्वी का एक्जाम देंगे उनको पेपर प्रेजेंटेशन, उनको स्टड़ी, टेक्निक, उनको पढ़ाई करने के मुक्तलिफ तरीके और पढ़ाई के साथ किस तरह से इंजॉय किया जाए, मज़े के साथ पढ़ा जाए उस पर हमने इसको फोकस किया है, इस प्रोग्राम ने हम खास तरह पर ये कोशिश करते हैं कि एक IAS ओफिसर या IAS इस प्रोग्राम में शरीक हो, ताकि बच्चों को एक मोटिवेशन मिले इसी तरह का एक प्रोग्राम हम 5 दिसम्बर को करने वाले हैं, जो सान मुखनन हौल में 5 दिसम्बर को होने वाला है जिसमें बतारे चीफ गेस्ट हमने कैसर अब्दुलहक जिनका तालुक मालेगाओं से हैं उनको हमने मदू किया है, जो इसमें बात करने वाले हैं, साथ ही साथ हमने एक guest of honor के तौर पर NDTV इंडिया के मुंबई के जो associate political editor है, जनाब प्रसाद काते साथ उनको भी हमने मदू किया है, जो as a guest of honor हमारे students से बात करेंगी उसके लावा कुछ बच्चे हैं, जो C.A. हैं, I.A.T. से फारिग हैं, कुछ बच्चे जो हैं, वो किर्केटर हैं, इस तरह के मुक्तलिफ students को हमने role models के तौर पर बच्चों के सामने पेश करने हम जा रहे हैं साती साथ अपने नाम सुनाओगा रह्मानी 30 का, जिसमें मौलाना वली रह्मानी साब की जो साब जादे हैं, फाहद रह्मानी साब, उनके जेरे निगरानी पिछले 4-5 सालों से I.A.T. की और M.B.B.S. के लिए बहुत अच्छी कोचिंग चल रही है, तो इंचला फाहद रह प्रोग्राम में आने वाले हैं, तो हम गुजारिश करते हैं हमारे तलबा और तालिबात से, हमारे असातिज़ा से, प्रिंसिपल से, मैनेजमेंट के मेंबर से कि इस प्रोग्राम में आप जरूर शामिल हो, जरूर शिरकत करें.